stress and anxiety Stress and anxiety ускat short term effects on our body इसके बारो मैं आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ नमस्कार मैं Dr. Sanjay Jain,체적 Jain Neuro Psychiatric and Lead Action Clinic, जैपो मैं consultant psychiatrist काम करता हूँ आज के समय में almost हर इंसान stress and anxiety के साथ सफर कर रहा होता है उसकी life में कुछ ने कुछ stress चलता है आज मैं आपसे stress और anxiety के जो short term effects है हमारी body के उपर उसके बारे में बात करने वाला हूँ stress की वज़े से हमारी body का almost हर function effect होता है सबसे पहले stress की वज़े से होने वाले short term cognitive effects के बारे में बताने वाला हूँ concentration में difficulty difficulty सबसे पहली problem जो होती है stress की वज़े से हमारी concentration कम होने लग जाती है जिसकी वज़े से हमारी memory पर negative effect आता है यादास कमज़र होने लग जाती है हमें जातर चीज़े negative नजर होने लग जाती है हमारी thinking negative होने लग जाती है overthinking हो जाती है बहुत ज़्यादा सोचने लग जाते है जो चीज़े real में नहीं हो रही होती है उनके बारे में भी हम सोचना शुरू कर देते हैं सोच को control ही नहीं कर पा रहे होते हैं हमेशा चिंता में रहते हैं कोई ने कोई tension चल रही होती है और इन सब चीज़ों की वज़े से हमारा judgment बहुत पूर हो जाता है stress की ज़े से होने वाले दूसरे short term effects जो की है emotional effects उसमें है हमारा moodiness होना हमारा mood frequently change होता रहता है mostly negative ही रहता है हमेशा irritable रहना चिर्चिडे रहना चोटी चोटी बात पर गुसा आ जाना हमेशा agitated फील करना uneasy, uncomfortable, relaxed नहीं रहना ये सारे stress के short term emotional symptoms है तीसरा stress की वज़े से होने वाले short term physical effects हमेशा body में pain रहना headache रहना tiredness की feeling रहना chest pain, heart beat बढ़ जाना diarrhea हो जाना और या फिर constipation हो जाना frequently cold लगना और sexual drive कम हो जाना ये सारे stress के physical symptoms होते हैं चोटा stress की वज़े से होने वाले short term behavioral symptoms इसमें है भूक कम लगना या भूक बढ़ जाना नींद में कमी या नींद ज्यादा आना responsibilities को neglect करना avoid करना last moment तक जब तक की responsibility आपके सरके उपर नहीं आया थे तब तक avoid ही करते रहना नशा करना cigarette, alcohol, drugs की तरफ जाना और nervousness वाली habits like nail biting करना pacing करना इदर उदर घूमते रहना यह सारे symptoms stress की विज़े से होने वाले short term effects है जो हमारे body के उपर होते हैं जो हमारे रहना